जटपट, मश्रूम की सबजी कुकर में कूकर ले उसमें तेल डाल दें तेल गरम होने के बाद उसमें तेजपत्ता, दालचीनी और जीरा डाल दें मसाला पक जाने के बाद प्याज चॉप करके डालें प्याज ब्राउन होने के बाद कमाटर चॉप किया हुआ डालें और पांच मिनट तक पकाएं धनिया पत्ता मिर्च और लहसुन जो मैंने पहले चॉप करके रखा था दाल दें अच्छे तरह से पकाएं अच्छे मसाला जैसे हल्दी नमक, जीरा पाउडर, धनिया पाउडर और लाल मिर्च पाउडर डालें अच्छे तरह से पकाएं अब कटी हुई मश्रूम को डाल दें और पांच मिनट तक पकाएं आप लहसुन के पांच छह कलियां और प्यास के बड़े ठुकड़े दाल दें लहसुन और प्यास देने के बाद इसका स्वाद और अच्छी बन जाती है दो तीन मिनट पकाने के बाद पानी डालें और कुकर में दो सीटी लगाई इसे रोटी पराठा चावल के साथ खा सकते हैं प्लीज लाइक और सब्सक्राइब माई चैनल झालें गपाने के दो प्लैवा चैनल प्लैवाद और करन दो सीटी लाइक बाद दो सीटी लाइक उले इसक्राइब माईब माई प्लाइक लगाद